Hello guys, welcome to all of you in learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम फ्लोर वाले ही क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, वो भी वेकेंट फ्लोर के, ठीक है। आज हम फ्लोर वाले करेंगे, वो भी वेकेंट फ्लोर के, ठीक है। इससे पहले मैंने आप लोग को फ्लोर वाले क्वेश्चन कराए हैं, नॉर्मल वाले, ठीक है। उसके बाद फ्लोर के साथ हमने फ्लैट पढ़ा था, ठीक है। फ्लैट में भी एक हमने नॉर्मल पढ़ा था, फ्लोर फ्लैट, और एक वेकेंट वाले पढ़ा था, ठीक है। अगर आप लोगों ने ये दोनों वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देख लेना, ठीक है। अगर मैं बात करूँ इसकी आज की सेशन के हमारे, तो हम क्या पढ़ेंगे, फ्लोर वाले वेकेंट क्वेश्चन, ठीक है। इसमें मैं आप लोग को दो क्वेश्चन कराऊंगी, एक रहेगा हमारा नॉर्मल क्वेश्चन, ठीक है, और एक कैसा रहेगा हमारा वेरिएबल के साथ, ठीक है। वेरिएबल के साथ आज हमें पढ़ेंगे, ठीक है। ये आप लोग को बेहतर समझ आएगा जब हम आगे क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, ठीक है, कि मैं किस टाइप की क्वेश्चन की बात कर रही हूँ, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, ये जो क्वेश्चन दिख रहा है आप लोग को, ये आधा क्वेश्चन है, ठीक है। इसका आधा पार्ट हम कहाँ पढ़ेंगे, इसके दूसरे वाली स्लाइड में, ठीक है। क्वेश्चन लंबा हो जाता है, यहाँ पे स्पेस नहीं बचती, इसलिए मैंने इसको आधा लेके आया, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को पढ़ना हम स्टार्ट कर देते हैं। P Q R S T U and V seven persons, ठीक है, बंदे कितने हैं, सात, ठीक है। Are living on a nine different floors, floor कितने हैं, नौ, फ्लोर नौ है, पर्सन कितने हैं, सात, ठीक है। मतलब दो प्लेस क्या है, खाली है, दो फ्लोर क्या है हमारा, खाली है, ठीक है। ये समझ में आया क्या बोल रहा है। और of a building but not necessarily in the same order, ठीक है, पर ज़रूरी नहीं कि ये ऐसे ही क्रम में हो, P Q R S T U V के क्रम में, ठीक है। The ground floor is numbered as one, ठीक है, सबसे नीचे वाला फ्लोर वन रहेगा और सबसे ऊपर वाला फ्लोर क्या रहेगा, कितने फ्लोर है यहाँ पे, नाइन डिफरेंट फ्लोर्स, ठीक है, तो नाइन रहेगा। ये बात समझ में आई। The ground floor is numbered as one and the floor above the ground floor, ये ग्राउंड फ्लोर नंबर वन है, इसके ग्राउंड फ्लोर के ऊपर वाला नंबर टू है, और इसी प्रकार से जब तक ऊपर वाला सबसे फ्लोर नौ नहीं आ जाता तब तक का क्या है ये चलता रहेगा, मतलब दो तीन चार पाँच ऐसा करके नौ तक का, ठीक है। Among this nine floors there are two vacant floors in this building, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है कि ये जो नाइन फ्लोर है उसमें से दो फ्लोर क्या है, वैकेंट है, ठीक है, दो फ्लोर क्या है, खाली है, उनमें कोई भी पर्सन नहीं रहता है, ठीक है। नौ फ्लोर हैं, सात व्यक्ति है, मतलब दो फ्लोर क्या है हमारे, खाली हैं, ठीक है। इतना समझ में आया। तो अब हम क्या करते हैं, इसे लिख लेते हैं, नौ आठ सात छः पाँच चार तीन दो और एक, ठीक है। ये हमने क्या किया, लिख लिया। अब देखो, अब इतना तो हो गया, सिर्फ इस पर इतना ही बोला था कि सात से एक से लेकर नौ तक कैसे हैं, सात बंदे दिए हुए हैं, ठीक है, और दो पर्सन, दो फ्लोर क्या है हमारे खाली हैं, ठीक है, इतना ही था इसमें। अब हम चलते हैं इसके आगे के पार्ट की तरफ, ठीक है। तो आगे का क्वेश्चन ये रहा। को अभी ये क्या बोल रहा है, आगे हम पढ़ते हैं, there are two floors between P's and U's floor, ठीक है। अब ये बोल रहा है पी और यू के फ्लोर के बीच में कितने फ्लोर हैं, दो, और ये क्या है, फ्लोर है। अब यहाँ पे हमें ध्यान रखना होगा कि ये फ्लोर बोल रहा है या पर्सन बोल रहा है, ठीक है। फ्लोर और पर्सन को क्यों ध्यान रखना होगा, क्योंकि यहाँ पे दो फ्लोर क्या है हमारे वैकेंट है, ठीक है, इसलिए हमें ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि ये फ्लोर की बात कर रहा है कि पर्सन की बात कर रहा है, ठीक है। यहाँ तक का समझ में आया। अब पढ़ते हैं आगे, Q floor is not immediately above और बिलो ऑफ पी फ्लोर, ठीक है। पी का जो फ्लोर है उसके तुरंत ऊपर पे क्यू नहीं आना, तुरंत नीचे पे क्यू नहीं आना, ठीक है। तो इसे हम अपनी लैंग्वेज में कैसे लिख लेंगे, पी क्या है, नेबर नहीं आना चाहिए क्यू का, ठीक है। इसे हमने ऐसे लिख लिया, पी के ऊपर भी क्यू नहीं आना, पी के नीचे भी क्यू नहीं आना, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, T lives on third floor. अब पता चल गया टी कहाँ रहता है, थर्ड फ्लोर में, ये हमारा फिक्स हो चुका है, ठीक है। टी कहाँ पे आना है, तीसरे ही फ्लोर पे आना है। Q lives on an even number floor, ठीक है। अब क्यू कहाँ के यहाँ पे आ जा सकता है, इवन, इवन मतलब सम, सम मतलब दो चार छः और आठ पे, ठीक है, दो चार छः और आठ पे क्यू आ सकता है, ठीक है। हमें नहीं पता किस पे आएगा, पर इन चारों में से ही किसी एक पर आएगा, ठीक है। और क्या बोल रहा है, U's floor is third above of Q's floor, मतलब क्यू के फ्लोर जो है उसके एक दो तीसरे ऊपर पे कौन आना चाहिए, यू आना चाहिए, ठीक है। क्यू है उसके पहला ऊपर, दूसरा ऊपर और तीसरे ऊपर पे कौन आना चाहिए, यू। तो हम लिख लेते हैं यू, यू उसके एक दो फिर ये क्यू, ठीक है। ये हमने क्या किया, लिख लिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, देखो इतना हो गया। अब क्या बोल रहा है आगे, there are one person between S and V, ठीक है। तो अब एस और वी के बीच क्या बोल रहा है, एक पर्सन है। तो अब ये क्या आ गया, ये फ्लोर नहीं है, ये क्या है, पर्सन है, ठीक है। हमने लिख लिया ये क्या है, पर्सन है, ठीक है। But S is not the neighbour of U. अब बोल रहा है कि एस किसका पड़ोसी नहीं आना चाहिए, एस नेबर नहीं है यू का, ठीक है, एस नेबर नहीं है यू का। अब क्या बोल रहा है, R lives on the top most floor, ठीक है। आर कहाँ रहता है, सबसे ऊपर वाले फ्लोर पे। सबसे ऊपर कौन सा है, नाइन्थ नंबर का, मतलब नाइन्थ पे कौन आ जाएगा, आर। ये दोनों हमारे आर और टी क्या हो गए, फिक्स हो गए, ठीक है। हमने क्वेश्चन पढ़ लिया, हमने साइड पे अपनी इन्फॉर्मेशन नोट कर ली। अब हमें इस क्वेश्चन से कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अपना डायरेक्ट PUZZLE सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। देखो अब आर और टी से हमारी कुछ इन्फॉर्मेशन है जो ये इस पर कुछ दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगी, मुझे दिख रहा है क्यू दो चार छः आठ में से आना, तो मैं रख रख के देखती हूँ, ठीक है। क्यू यहाँ पे ले लूँ तो क्यू के एक दो तीसरे ऊपर पे यू आना है, जगह है क्या ऊपर पे, प्लेस है क्या, नहीं, मतलब क्यू यहाँ पे आना नहीं, ठीक है। सिक्स नंबर पे रख के देखूँ, एक दो तीसरे पे यू आना है क्या, नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो आर बैठा है, मतलब छठवें पे भी नहीं आ सकता क्यू, ठीक है। आठवें पे नहीं आना क्यू, छठवें पे नहीं आना क्यू। अब चौथे पे रख के देखते हैं क्यू को, तो एक दो तीसरे ऊपर पे यू, मतलब यहाँ पे ये आ सकता है, ठीक है। अब देखो, अब इसके बाद ये तो हो गया, अब दूसरे नंबर पे भी रख के देखना पड़ेगा, ठीक है। टी यहाँ पे है, आर यहाँ पे है, ठीक है। अब क्यू को अगर मैं दूसरे नंबर पे लूँ तो यहाँ से एक दो, यहाँ पे कौन आ जाएगा, यू, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा, हमने ये वाली इंफॉर्मेशन यूज़ कर ली, ये वाली इंफॉर्मेशन यूज़ कर ली, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे देखो, पी और यू के बीच में दो फ्लोर हैं, ठीक है। यू यहाँ पे रहा, ऊपर भी दो फ्लोर के बाद कुछ जगह है क्या, नहीं, तो ऊपर आना नहीं, दो फ्लोर के बाद पी आना है, पर यहाँ पे तो यू है, तो ये क्या हो गया हमारा, गलत हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा, गलत हो गया, तो मैं इसे क्या कर देती हूँ, हटा देती हूँ, ठीक है। अब क्या बचा देखो, अब ये वाला बचा है, मतलब डायग्राम डेफिनेटली इससे ही बनना है, किससे बनना है, क्यू यहाँ पे, टी यहाँ पे, यू यहाँ पे, आर यहाँ पे, ठीक है। इसे ही हमने लिख लिया वहाँ पे। अब क्या बोल रहा है देखो, इतना हो गया हमारा यूज़ इन्फॉर्मेशन। अब क्या बोल रहा है देखो, पी और यू में दो आने हैं, ठीक है। क्यू एक दो तीसरे पे यू, ये सही। अब यू के बाद नीचे पे पी आ सकता है क्या, दो के बाद नहीं, क्योंकि यहाँ पे क्यू बैठा है, तो जगह कहाँ बची इसके लिए, एक दो ऊपर पे पी, ठीक है। ये दो फ्लोर क्या हो चुके हैं, आ चुके हैं हमारे यहाँ पे, ठीक है। तो ये वाली इन्फॉर्मेशन भी यूज़ हो गई, ठीक है। और देखो ये बोल रहा है पी नेबर नहीं क्यू का, तो पी तो वैसे ही नेबर नहीं, पी ये रहा, क्यू ये रहा, ठीक है। तो ये भी हट गया। अब बची क्या हमारा, दो इन्फॉर्मेशन बचा है, एस और वी के बीच में एक पर्सन है और एस नेबर नहीं है यू का, ठीक है। देखो एस यहाँ पे आ सकता है क्या, सबसे पहले फ्लोर पे, यहाँ पे आ सकता है क्या, नहीं, क्यों, यहाँ पे एक के बाद वी चाहिए जबकि वहाँ पे टी बैठा है, ठीक है। एस पहले पे नहीं आएगा, एस यहाँ पे नहीं आना। अब इसने बोलते क्या है, एस नेबर नहीं है यू का, मतलब यहाँ पे भी नहीं आना, यहाँ पे भी नहीं, तो प्लेस कौन सी बची, सेवेंथ फ्लोर पे कौन आ गया, एस आ गया, ठीक है। सेवेंथ फ्लोर पे कौन आ गया, एस आ गया। अब देखो ये वाला भी यूज़ हो गया, एस नेबर नहीं यू का। अब देखो एस और वी के बीच में एक बंदा चाहिए, एस के ऊपर वी आ सकता है क्या एक फ्लोर छोड़ के, नहीं, क्योंकि ऊपर तो आर और पी ऑलरेडी फिक्स है, ठीक है। अब नीचे पे एक छोड़ के अगर मैं यहाँ पे लूँ तो वी यहाँ पे आएगा क्या, नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो यू बैठा हुआ है, ठीक। तो अब कहाँ पे आएगा, देखो यहाँ पे दो फ्लोर क्या थे हमारे, वेकेंट थे, ठीक है। दो फ्लोर क्या है हमारे, वेकेंट है। तो एस और वी में मेरे को एक ही बंदा चाहिए, वी यहाँ आ नहीं सकता, ठीक है। वी यहाँ पे भी नहीं आ सकता क्योंकि यहाँ पे तो बहुत सारे लोग हो जाएंगे एस और वी में। वी यहाँ पे भी, एक मिनट, ये हो गया, दो हो गया, पहले फ्लोर पे नहीं आ सकता, छठवें, अब बची कौन सी प्लेस, चौथी, तो वी डेफिनेटली यहाँ पे आएगा, ठीक है, वी डेफिनेटली यहाँ पे आएगा। अब देखो एस और वी के बीच में मेरे को एक पर्सन चाहिए था, तो एस और वी के बीच में यू तो एक पर्सन आ चुका है, ठीक है, तो यहाँ पे कोई आ सकता है नहीं, ये क्या हो गया, वेकेंट फ्लोर हो गया, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन भी हमारी इस वाली अरेंजमेंट को क्या कर गई, सेटिस्फाई कर गई, ठीक है। एक फ्लोर वेकेंट आ गया, दूसरा कौन सा फ्लोर बचा, पहला फ्लोर। तो वेकेंट फ्लोर कौन कौन से आ गए हमारे, खाली फ्लोर जिस पे कोई भी बंदा नहीं रहता है, छठवां और पहला, ठीक है। तो ये हमारा PUZZLE क्या हो गया, सॉल्व हो चुका है, ठीक है। ये PUZZLE हमारा सॉल्व हो चुका है, ठीक है। इस तरीके से PUZZLE को हमें सॉल्व करना है, ठीक है। सबसे पहले इन्फॉर्मेशन को लिखते जाना है, जो इन्फॉर्मेशन यूज़ होगी सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन्फॉर्मेशन लिखेंगे, उसके बाद जैसा जैसा बोलेगा हम वैसे वैसे करते जाएंगे। फिर जो PUZZLE में जो हमारी इन्फॉर्मेशन बचती है उससे हम इसको फिक्स करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि ये वेकेंट फ्लोर वाला आप लोग को समझ में आ चुका होगा। अब चलते हैं हम इसी के एक और क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ये रहा इंग्लिश पे, ये आप लोगों को आधा पार्ट दिख रहा है, इसके बाद से हम फिर दूसरा पार्ट लेके आएंगे इसकी अगली स्लाइड पे, ठीक है। क्या बोल रहा है ये, seven persons D E F G H I and J, ठीक है, इसमें भी सात बंदे हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है, living on eight different floor. अब इसमें कितने फ्लोर हैं, आठ फ्लोर है, ठीक है। पिछले वाले में नौ थे, इसमें कितने हैं, आठ फ्लोर हैं, सात क्या है, पर्सन है, ठीक है। Eight different floors of a building but not necessarily in the same order, ठीक है। ये सब ऐसे ही लिखा रहता है, D E F G H I J, ऐसे लाइन से नहीं जमेगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, the lower most floor is numbered as one and the top most floor is numbered as eight, वही आठ से एक तक का, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, क्या बोल रहा है, all the persons have different different hobbies. देखो अब इसने इसके साथ क्या किया, एक वेरिएबल दे दिया, ये सात छः पाँच चार तीन दो और ये एक, ठीक है। अब क्या किया, देखो इसने क्या किया, पर्सन तो दिए हुए हमारे डी से जे तक के, ठीक है। और क्या बोल दिया इसने, D E F G H I J, ठीक है, इतने पर्सन दिए हुए साथ, और इनकी सातों को क्या है, अलग अलग तरीके की शौक है, ठीक है। एक को डांस का शौक है, एक को सिंगिंग का, प्लेइंग का, कुकिंग का, पेंटिंग का, गार्डनिंग का और रीडिंग का, ठीक है। ये क्या है, इनके शौक हैं, ठीक है। ये हो गया, इसमें सिर्फ यही लिखा हुआ था कि पर्सन है, कैसे कैसे अरेंज है, इनकी हॉबीज़ लिखी हुई थी, ठीक है। अब क्या रहता है, देखो इतना तो हो गया। अब हमें PUZZLE हम क्या करते थे अभी तक फ्लोर में ही सॉल्व करते थे, ठीक है, ऐसे फ्लोर पे ही अरेंज करते थे, ठीक है। उसके बाद हमने सीखा था एक दो वेकेंट फ्लोर वाले, इसमें आठ फ्लोर है, सात बंदे, मतलब एक फ्लोर क्या है हमारा वेकेंट है इस पर, ठीक है। एक फ्लोर क्या है हमारा खाली है और उसके साथ बंदे के क्या दिए हुए हैं, उनकी हॉबीज़, उनके शौक दिए हुए हैं, ठीक है, कि उनको किस किस रुचि, किस में किस में रुचि है, ठीक है। अब क्या करते हैं हम, देखो अब क्या करते हैं, इतना हो गया। अब हम चलते हैं अपनी अगली स्लाइड की तरफ और उसमें से क्वेश्चन पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो अगली स्लाइड ये रही, क्या बोल रहा है, the person who like painting lives on an lives on even number floor, ठीक है। जिसको क्या है, हम लिख लेते हैं कि जिसको क्या है पेंटिंग, हमने पेंट लिख लिया, पेंटिंग का शौक है, वो क्या करता है इवन नंबर पे रहता है, मतलब दो चार छः आठ पे, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, but not on second floor. अब देखो अभी इसने बता दी इवन नंबर था पर दूसरे फ्लोर पे नहीं है, मतलब किसके किस पे आ सकता है, चार छः और आठ पे ये आ सकता है, ठीक है। चार छः और आठ पे हमने लिख लिया, चार छः या आठ पे पेंटिंग वाला आएगा, ठीक है। और क्या बोल रहा है, there are four floors between E and the one who likes painting. अब देखो ई और पेंटिंग वाले एक दो तीन चार, ये क्या है, फ्लोर हैं, ठीक है। ई और पेंटिंग वाले के बीच में चार फ्लोर हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, the one who like singing, ठीक है, the one who like singing is immediately above of E's floor, मतलब ई के फ्लोर के तुरंत ऊपर कौन आ जाएगा, जिसको क्या है सिंगिंग पसंद है, ठीक है। हमने लिख लिया सिंगिंग पसंद है, वो ई के जस्ट ऊपर आ जाएगा। आगे क्या बोल रहा है, there are two persons between E who likes dancing. अब ई को क्या पसंद आ गया, ई को पसंद आ गया डांसिंग, ठीक है। देयर आर टू पर्सन्स बोला है, ई और ये दो पर्सन हैं, किसके किसके बीच में पर्सन है, किसके किसके बीच में है भाई, आई, ठीक है। आई के बीच में ई और आई में दो पर्सन, जिसमें से ई को क्या है डांसिंग पसंद है and I who likes gardening. अब आई को क्या पसंद है, आई को गार्डनिंग का शौक है, ठीक है, बागबानी करने का शौक है इसे, ठीक है। और क्या बोल रहा है, एफ हु लाइक्स प्लेइंग। अब एफ को काहे का शौक है, एफ को पसंद है खेलना, ठीक है। F who likes playing is neighbour of D. F क्या है, नेबर है किसका, डी का, ठीक है। हमने लिख लिया एफ नेबर है डी का। I lives on an odd number floor. अब आई कहाँ रहता है, एक तीन पाँच सात, ठीक है, एक तीन पाँच सात विषम संख्या वाले फ्लोर है उस पर रहता है, ठीक है। E is not neighbour of D. देखो अब ई किसका नेबर नहीं है, डी का। अब हम इसे यहाँ पे लिख लेते हैं कि ई क्या है, नेबर नहीं है किसका, डी का, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, डी हु लाइक्स कुकिंग। अब डी को क्या पसंद है, कुकिंग, इसे खाना बनाना पसंद है, ठीक है। G is neighbour of H. अब हम लिख लेते हैं जी क्या है, एक मिनट, जी क्या है, नेबर है किसका, एच का, ठीक है। और क्या बोल रहा है, हु लाइक सिंगिंग, सिंगिंग, ठीक है। अब देखो ये सिंगिंग वाला ये कौन आ गया, एच आ गया, ठीक है। सिंगिंग वाला ये कौन आ गया हमारा, एच आ गया, ठीक है। There are one person between J and F. अब बोल रहा है कि जे और एफ में एक क्या है, पर्सन है, ठीक है। मैं लिख लेती हूँ जे और ये एफ, ठीक है, ये क्या है, पर्सन है, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन को हमने क्या किया, अपना नोट करके रख लिया, ठीक है। अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। देखो यहाँ तक का तो समझ आ गया, हमने क्वेश्चन को पढ़ लिया। अब स्टार्ट कहाँ से करें, ठीक है। अब देखो ई को अगर मैं ई को रख के देखते हैं हम चार छः और आठ में, सॉरी पेंटिंग वाले को रख के देखते हैं हम चार छः और आठ में, ठीक है। पेंटिंग वाला चार छः आठ में आएगा, फिर ई के फ्लोर, ई और पेंटिंग वाले के बीच में चार फ्लोर लेंगे, ठीक है। सबसे पहले आठ पे रख के देखूँ अगर मैं पेंटिंग को, पेंटिंग वाला आठ पे, ठीक है, तो इसके एक दो तीन चार, यहाँ पे कौन आ गया, ई, ठीक है, ये तो हो गया। और छः पे रख के देखूँ अगर मैं ई को, सॉरी पेंटिंग को छः पे रख के देखूँ तो एक दो तीन चार, यहाँ पे कौन आ गया, ई, ठीक है। और चार हो गया, छः हो गया, फिर एक बार कहाँ रख के देखना पड़ेगा, फिर एक बार चार छः और आठ, सॉरी चार छः, आठ और छः हो चुका है। अब हमें कहाँ पे देखना है, चौथे पे, तो पेंटिंग यहाँ पे आ जाएगी, पेंटिंग, ठीक है। पेंटिंग के चार नीचे, यहाँ एक दो तीन ही जगह बची, तो यहाँ पे तो आएगा नहीं, नीचे पे ऊपर पे एक दो तीन चार, उसके ऊपर पे प्लेस है क्या नहीं, मतलब चौथे पे तो आना नहीं। तो पेंटिंग कहाँ आ सकता है, छठवें पे या फिर आठवें पे, ठीक है, छठवें और आठवें पे। अब मैं यहाँ से कैसे करूँगी, एक मिनट, इसे लिख लेते हैं हम पेंटिंग। यहाँ पे एक और डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने लिख लिया छठवें पे पेंटिंग और एक दो तीन चार, यहाँ पे आ गया ई, ठीक है, ये हमने लिख लिया। अब देखो ई और आई में दो पर्सन है, ठीक है, ई और आई में दो पर्सन है, तो हम नहीं बता सकते आई यहाँ पे आना है कि आई यहाँ पे, अगर एक फ्लोर यहीं पे वैकेंट हुआ तो आई ऊपर पे आ जाएगा, तो ये इन्फॉर्मेशन को हम अभी यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन यूज़ हो गई, पेंटिंग चार छः आठ में और ई और पेंटिंग में चार फ्लोर हैं, ठीक है। अब देखो सिंगिंग के जस्ट नीचे ई आना है, ठीक है, तो सिंगिंग के जस्ट नीचे ई आ गया और सिंगिंग वाला कौन है, एच है, एच है, ठीक है। सिंगिंग के जस्ट नीचे ई आ गया, सिंगिंग वाला एच है, ठीक है। तो ये वाला भी हमारा क्या हो गया, इन्फॉर्मेशन यूज़ हो गया। और ई क्या है, ई क्या है, डांसिंग, तो हम लिख लेते हैं ई को क्या पसंद है, डांसिंग। ई को डांसिंग, ठीक है। और यहाँ पे हम लिख लेते हैं ई को डांसिंग, ठीक है। आई एक तीन पाँच सात, ठीक है। ये हो गया हमारा। इतना इन्फॉर्मेशन से हमने क्या किया, इतना इतना नोट करके रख लिया, ठीक है। देखो अब क्या करें हम, जी नेबर है एच का, ठीक है, तो एच ये रहा तो जी यहाँ पे आ जाएगा, एच ये रहा तो जी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये जी नेबर एच का, ये इन्फॉर्मेशन भी हमारी यूज़ हो गई, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, देखो आई को गार्डनिंग का शौक है, आई एक तीन पाँच सात में है, ठीक है। ई और आई में दो लोग, ई के नीचे इधर आई आ सकता है क्या, नहीं आ सकता, ठीक है। दो लोगों के बाद प्लेस ही नहीं बची, क्योंकि ऊपर पे अगर एक दो यहाँ पे आई ले लूँ मैं, देखो ई ये रहा, ठीक, एक मिनट, ई ये रहा, ठीक, ई के एक और ये दो, इसके ऊपर पे आई ले लूँ तो आई तो छः पे आ गया, ठीक है। आई कहाँ पे आ गया, छः के, जबकि चाहिए कहाँ पे, एक तीन पाँच सात पे, तो I definitely कहाँ पे आएगा, सातवें पे। और इनके आई ई और आई में दो पर्सनस हैं, तो एच और जी दो पर्सन आ गए, तो ये फ्लोर क्या हो गया, वेकेंट, ठीक है। ये पहले वाले डायग्राम पे हमने ये बना लिया। अब दूसरे डायग्राम पे चलते, ई यहाँ पे है, एक दो, आई यहाँ पे आ सकता है क्या, नहीं, क्योंकि आई कहाँ आ गया, चौथे फ्लोर पे। हमें क्या चाहिए, एक तीन पाँच सात, तो आई कहाँ पे आ गया, पाँचवें फ्लोर पे, ठीक है। तो ये फ्लोर डेफिनेटली क्या हो गया हमारा, वेकेंट फ्लोर हो गया, ठीक है। ये यूज़ हो गया, ये यूज़ हो गया, ठीक है। आई को क्या पसंद है, गार्डनिंग, हम लिख लेते हैं आई को क्या पसंद है, गार्डनिंग, ठीक है, आई को गार्डनिंग। अभी तक मैंने क्या किया, सिर्फ ये जैसा जैसा बोल रहा है हम क्या कर रहे हैं, वैसा वैसा ही कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो ई नेबर नहीं है डी का, ठीक है, ई नेबर नहीं है डी का, मतलब डी यहाँ पे आना नहीं है, ठीक है। और डी नेबर है एफ का, ठीक है। देखो ई ई नेबर है, ई नेबर नहीं है डी का, तो ऑलरेडी एच का नेबर है, मतलब इधर तो आना नहीं। अब जे डी नेबर है एफ का, तो डी और एफ एक साथ आने हैं, ठीक है। तो ऊपर आठवें के बाद सातवें पे प्लेस है क्या, नहीं, छठवां तो ऑलरेडी वेकेंट था, मतलब डी और एफ यहीं पे ही आना है इस वाले डायग्राम में, तो डी यहाँ पे आ नहीं सकता, तो डी कहाँ आ जाएगा, पहले फ्लोर पे, तो हमने पहले फ्लोर पे लिख लिया डी, ठीक है। डी, डी नेबर है एफ का, डी नेबर है एफ का, ठीक है। एफ क्या है, प्लेइंग, एफ क्या है, प्लेइंग, ठीक है, इतना लिख लिया। दूसरे वाले डायग्राम पे आए तो डी नेबर है एफ का, तो डी और एफ एक साथ आने, यहाँ पे आ सकता है या फिर यहाँ पे आ सकता है, ठीक है, आठ सात और छः में से आ सकता है। अब देखो डी का पता है, डी को क्या पसंद है, कुकिंग, और एफ को क्या पसंद है, प्लेइंग, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है डी को कुकिंग पसंद है, यहाँ पे हम लिख लेते हैं डी को कुकिंग। देखो डी को कुकिंग पसंद है और एफ को प्लेइंग, तो डी और एफ पेंटिंग वाले में आ सकते हैं क्या, नहीं, तो डी एफ ऊपर पे ही बचे, ठीक है, डी एफ कहाँ बचे, ऊपर पे ही, ठीक है। तो अब लिख लेते हैं हम डी या एफ, ठीक है, डी या एफ, इनको क्या क्या पसंद है, कुकिंग और प्लेइंग, ठीक है। तो ये कुकिंग या प्लेइंग, ये आ गया कुकिंग या प्लेइंग, ठीक है। ये हो गया इंफॉर्मेशन यूज़। डी नेबर है एफ का, एफ प्लेइंग, डी कुकिंग, ठीक है। ई नेबर नहीं है डी का, तो ई ऑलरेडी नेबर नहीं आया है डी का, ठीक है। ये वाली इंफॉर्मेशन भी यूज़ हो गई। अब एक इंफॉर्मेशन बची हमारी ये वाली, ठीक है। जे और एफ के बीच में एक पर्सन है, जे के लिए कौन सी प्लेस बची, ये, ठीक है। जे के लिए कौन सी प्लेस बची, ये, और यहाँ पे जे के लिए ये, ठीक है। अब देखो जे और एफ में एक पर्सन आना है, जे और एफ में यहाँ पे कितने बंदे आ गए, पह, पहले वाले डायग्राम में कितने बंदे आ गए, एफ ये रहा, जे ये रहा, इतने सारे लोग आ चुके हैं इनके बीच में, तो ये वाला डायग्राम फॉलो करेगा क्या, नहीं, ठीक है, ये वाला डायग्राम फॉलो नहीं करेगा। तो अब कौन सा डायग्राम फॉलो करेगा, जो हमने दूसरे नंबर पे बनाया, ठीक है, उसे भी हम डी और एफ को अरेंज कर लेते हैं, ठीक है। कैसे अरेंज होगा देखते हैं हम। देखो यहाँ पे ई डांसिंग आ चुका है, एच सिंगिंग आ चुका है, ठीक है, और जी का भी यहाँ पे एक ही बचा हमारा, cooking, playing, painting, gardening, singing, dancing. एक मेरे ख्याल से रीडिंग वाला बचा हुआ, एक बार आप चेक कर लेना, जो बचा होगा वो यहाँ पे आएगा, ठीक है। ये फ्लोर क्या है, वेकेंट है, आई गार्डनिंग, जे पेंटिंग। अब देखो एफ और जे में एक बंदा था, ठीक है, एफ और जे में एक बंदा था, तो जे यहाँ पे, तो एफ डेफिनेटली यहाँ पे एफ आएगा, यहाँ पे डी आएगा, ठीक है। और डी को कुकिंग पसंद है, एफ को प्लेइंग पसंद है, ठीक है। तो ये हमारा अरेंज हो चुका है। कैसे अरेंज हुआ, एफ, एफ के नीचे डी, एफ, एफ के नीचे डी, फिर जे, फिर आई, फिर वैकेंट, फिर जी, फिर एच, फिर ई, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, अरेंज हो गया, ठीक है। ये PUZZLE हमने क्या की, सॉल्व कर ली। आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया, ठीक है। इसका जो दूसरा वाला ये वाला क्वेश्चन था वो क्या था हमारा, हाई लेवल का था, ठीक है, वो भी मेंस लायक था, ठीक है। ये हमेशा मेंस में पूछा जाएगा। और जो मैंने पहला क्वेश्चन करा है वो आपके प्री में पीओ के एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। क्लर्क में नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। क्लर्क में पूछा जाता है तो वो थोड़ा इजी टाइप का देता है, ठीक है। पहले वाले जितना भी वो कभी-कभी दे देता है, ठीक है, पर ये पीओ लायक था। और जो सेकंड वाला क्वेश्चन था वो हमारा हाई लेवल का था, वो मेंस के लिए था, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को वेकेंट फ्लोर वाला क्वेश्चन समझ आ चुका होगा, ठीक है। अभी तक हमने क्या कर लिया, फ्लोर पढ़ा, फ्लोर प्लस फ्लैट पढ़ा, इस पे भी हमने एक वेकेंट वाला पढ़ लिया और एक नॉर्मल पढ़ लिया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करा, फ्लोर वाला ही वेकेंट वाला पढ़ लिया, ठीक है। तो ये फ्लोर और फ्लैट वेकेंट इन सबसे जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे मैंने आप लोगों को वो सारे क्वेश्चन करवा दिए और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को ये समझ आया होगा, ठीक है। अगर समझ में आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और जितना हो सके उतने लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, मैक्सिमम इस सेशन को शेयर कीजिएगा, ठीक है। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोग को ये सेशन कैसा लगा, ठीक है। तो चलिए इस सेशन को एंड अप करते हैं, कल फिर मुलाकात होगी एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.